नमस्कार पुल्ट्री फर्मर भाई हूं देखें मेरे फार्म के अंदर जो है बर्ड में आई बीएच आ गया था और आई बीएच के वज़े से जो मेरे बर्ड में मकल्टी शुरू हो गई ची और यह मकल्टी दस से बारा है परिब्ध हुआ है क्योंकि मैंने समय रहते इनका फीड नहीं खाता है बर्ड तो फीड में नमी लगने लगता है तो आप उतना एक डालिए अपने बर्ड को दिखना 24 गंटा में बर्ड खा जाता है क्योंकि देखें जिससे कि आप फीडर पर देख रहे हूंगे यह डस्ट जमा हुआ है तो यह डस्ट दीरे दीरे नमी को इससे पाला पढ़ने लगता है पंगर्ड बनने लगता है और जो मेरा फीड आया था तो उस समय बारिस वगरा हो रहा था तो बारिस से बचाने के लिए हमने उसको गाड़ी में से अपने फार में रखना चुरू कर दिया तो उसके वज़े से जो है फोड़ा बैद भी गय तो मैं अपने फायम पर ज्यद्ध एक生कर दभात तो उस वह दोट इस से जो है फोड़ा प्रण है और मैंने अपने बंड को ना लिवर दिया था नंडिय दिया था क्योंकि मैं अपने फार्म पे सब्सक्राइर और लिवर और और दवा देते रहिए इसको नहीं रोका तो मेरे बर्ड में जो मोटल्टी है मैं आपको दिखा रहा हूं क्योंकि मैंने बागी बर्ड को फेक दिया था लेकिन अभी मेरे फार्म में कुछ बर्ड मरे हुए हैं तो जो बर्ड बीमार था मैंने उसको बाहर रखा था क्योंकि जब भी आपके फार्म के अंदर बर्ड कोई बीमार रहता है तो पूरे बर्ड में शोचाट तर अलग रख दें चुकि उससे होता क्या है कि जो पूरे बर्ड में इंफेक्शन है पहलने का डर नहीं रहता है तो अभी मैंने यह चार बर्ड यहां पर रखा हुआ है जो मेटल्टी हो गया है और एक बर्ड अभी जो है यहां पर है जो भी तो है देखिए इसका क्या होता है तो कि मैंने इन लोगों को दवा अगरा पिलाया था लेकिन अभी तो ठीक होने का कोई चांस नहीं लग रहा है यह हो सबता है कि ठीक हो जाए लिकिंग मुस्किल है 50 50 चांस से तकी बहुत ही हलका हो गया है और मैंने इनको जो दवा चलाया था आई बेस में आपको बताता हूं अगर आपको फार्म पर आई बेस कभी आ जाता है तो आपको ज़्यादा घवडानी की जरुवत नहीं है बस समय रहते हुए आप उनका इलाज शुरू कर दें त और लिवर्टानी की यूज कर सकते हैं कोई भी मतलब यह नहीं की यहीं यूज करिए और यहाँ एविरान डियाश यहाँ आपका जो है विटामीन है जो आपका सभी विटामीन की कमी को पूरा करता है और यहाँ एक आयोडिक दवा है तो इसके जगह आप कोई भी विटाम विटामिन डी यूज कर सकते हैं और आई वियाश के लिए जो दवा आता है मैं आपको दिखा रहा हूँ यह तो पाउडर है इस बियम केयर करके है और मैंने इसको ही यूज किया था 50 ग्राम एक हजार बड़ के हैं तो इतना ही मैंने दवा यूज किया था और मेरा जो बड़ ठीक है इस समय और इन समय को अभी भी यह दवा चल रहा है चार से पांच दिन तक यह दवा चलेगा उसके बाद बंद हो जाएगा लेकिन जो है अब लिवर और किड्नी के लिए दवा रेगुलर चलेगा क्योंकि क्रालर फिट चला तो पर लिवर एफेक्ट होता है जो है चला रहा है तो आप जरूर जो है लिवर टॉनिक और किड्नी के लिए लिवर टॉनिक और किड्नी का दवा जरूर चला और यह जो मैं आपको दवा दिखाया हूं वह जरूरी नहीं है कि आप यही दवा चला सकते हैं और जब भी आप फीड लाएं कहीं से तो आप खूले म के लिए पूरा शीट नहीं लाकर रखें कि आपका सुरू से लिए के अंतर तक वही शीट चले और आप बेच कर देपना मुर्गा आप एक हजा चूजा पाले हैं तो सुरू में 20 बैग लाईए क्योंकि 20 खाने में चूजों को 25 दिन लग जाता है तो ऐसे में फीट खराब हो कि पहले तो सुरू में 20 बैग लाएं उसके बाद जितना आपको लाना आए उतना लाएं क्योंकि उसके बाद तो जो आपका बड़ है तयार हो के भिक जाएगा तो सुरू में अगर आप एक हजार चूजा पाल लाएं तो आप 20 बैग फिल लाएं उसे ज्यादा नहीं कि अपयार उसके बाहर हो में विल्ड़ कि लाएं कर रिम्हें लाएं